ये यहाँ पे साहबजादे।
सीधा सीधा।
नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका ONLY NEWS NATION में। आपने एक वीडियो देखा जिसमें CONGRESS पार्टी के मुख्यमंत्री नमाज पढ़ते नजर आए। आखिरकार अभी तक CONGRESS इस खास समुदाय को इतना प्रमोट क्यों कर रही है? CONGRESS ने राम मंदिर का विरोध इसलिए किया था क्योंकि उसको मोहब्बत है खास समुदाय से, खास समुदाय से उसको मोहब्बत है, इसीलिए आज, इसीलिए आज अभी भी CONGRESS पार्टी के अंदर उनके दादा परदादाओं का और जो भी कार्यकर्ता हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं फिरोज खान का खून दौड़ता है। बुरा लग रहा होगा, बुरा लग रहा होगा, लेकिन अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा, क्योंकि अभी तो हमने सिर्फ एक छोटी सी क्लिप दिखाई है, पूरी वीडियो दिखाऊंगा। और यहीं पर मैं डंके की चोट पर कहता हूं कि पूरी की पूरी CONGRESS शर्मसार हो जाएगी। जो कहती है ना गंगा जमुना की तहजीब, गंगा जमुना की तहजीब कहती है ना CONGRESS। राम मंदिर का विरोध CONGRESS ने किया, राम मंदिर पर कत्लेआम भी कहीं ना कहीं CONGRESS ने कराया, लेकिन आज, आज देखिए साहब, इनको मंदिर जाते वक्त डर लगता है। मंदिर में कैसी धारणाएं होती हैं, कैसे नियम कानून होते हैं, भूल जाती CONGRESS. केदारनाथ की यात्रा पर, अमरनाथ की यात्रा पर राहुल बाबा जाने के बाद भूल जाते हैं क्या होता है, लेकिन जब वही मस्जिद में जाते हैं नमाज पढ़ने, जब नमाज पढ़ने जाते हैं तो उनको क्या-क्या वहां कराया जाता है, उन्हें सब कुछ याद होता है। ये हैं CONGRESS पार्टी के एक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, सीएम ऑफ राजस्थान। वही, वही, वही इसी पार्टी के लोग हैं, खास समुदाय के लोग हैं, जिन्होंने आज मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ी। धिक्कार है ऐसे हिंदुओं को, धिक्कार है ऐसे हिंदुओं को, क्योंकि अगर मुसलमान मंदिर नहीं जा सकता, अगर मुसलमान खास समुदाय अगर वो पूजा नहीं कर सकता, तो हिंदू का भी कर्तव्य नहीं है। हिंदू को अभी का भी गीता पुराण नहीं कहता है कि तुम मस्जिद में जाओ और वहां पर नमाज पढ़ो। हम शुरू से कहते चले आए हैं, हम शुरू से कहते चले आए हैं कि अगर आप मुसलमान हैं तो आपको आपका धर्म मुबारक हो, और अगर हम हिंदू हैं तो हमारा धर्म हमको मुबारक है। अपने धर्म को बचाना चाहिए, अपने धर्म को बचाना चाहिए। लेकिन CONGRESS के अंदर अभी भी फिरोज खान का खून है, बुरा लगा होगा, बुरा लगा होगा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। पहले मैं एक वीडियो पूरी दिखा दूं, उसके बाद मैं आपको बात करूंगा, क्योंकि वीडियो में पहले दिखाने वाला था, लेकिन कुछ सच्चाई थी जो हमसे रहा नहीं गया और हमने बयां कर दी। पहले देखिए वीडियो।
हाँ, सबके लिए थोड़े साहब वही जाएंगे मतलब। अरे आप जाएंगे, आप तो आ रहे हैं आपका। हाँ हाँ इधर बुला लो, इधर। अरे भाई फोटो रहने दो ना। अरे इधर आ जाओ।
चलो भाई, आप लोग बाहर आते जाइए भाई।
इस तरफ, इस तरफ, सीधा सीधा। आप ज़्यादा।
तो देखा ये वीडियो। अब सोचिए कि इंदिरा गांधी ने फिरोज खान से शादी की थी। कुछ मैं इनका भूतपूर्व दिखा दूं आपको, तब आपको समझ में आएगा कि आज CONGRESS इतना चिढ़ी क्यों है। CONGRESS हमेशा मुसलमानों, खास समुदाय और दलितों को लेकर क्यों चलती है? यही वजह है, यही वजह है क्योंकि उसको वोट बैंक चाहिए, देश का भला नहीं। अब मैं चाहता हूं कि मैं कुर्सी पर बैठ जाऊं, अगर आपकी इजाज़त हो तो। चलिए मैं बैठ जाता हूं और अपने कैमरा पर्सन चाहता हूं कि हमको फ्रेम मिले। हम अपने कैमरा पर्सन चाहते हैं कि हमको फ्रेम मिले। तो आज इस CONGRESS का सच हम चाहते थोड़ा नीचे कर दीजिए। आज, आज इस CONGRESS का सच मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। ये मस्जिद आज से नहीं, आज से जाते हैं। ये बात करते हैं कि हम देश को सुरक्षित कर देंगे। बंटवारा हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करूंगा, बंटवारा हुआ था देश का। बंटवारा किस नाम से हुआ? pakistan को इस्लामिक राष्ट्र बना दिया जाता है, वहीं पर हिंदुस्तान को धर्मशाला। हिंदुस्तान को धर्मशाला क्यों? क्योंकि अशोक गहलोत जैसे दोगले लोग थे, हैं ऐसे हिंदू, धिक्कार ऐसे हिंदुओं को जो दोगलापन पे उतर आते हैं। खास तौर पे तो मुख्यमंत्री हैं जिनको मीडिया कवर करती है, जिनको देश की जनता देखती है, और आज इन जैसे लोग, इन जैसे लोग, टुकड़े टुकड़े लोग, मुट्ठी भर लोग क्या से क्या कर देते हैं। यही इतिहास रहा है CONGRESS का। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने इस्तीफा दिया, बड़े बड़े मंत्रियों ने इस्तीफा दे दिया जो CONGRESS पार्टी की कभी शान हुआ करते थे। आखिरकार क्यों? क्योंकि इनके दोगलेपन की वजह से।
ये, ये राहुल बाबा, soniya gandhi, एंटोनियो माइनो, ये लोग कहीं तीर्थ स्थल पर जाते हैं, कहीं हिंदू तीर्थ स्थल पर जाते हैं तो वहां से आने के बाद ये भूल जाते हैं, इनको याद नहीं रहता। ये भूलते नहीं साहब, जो इनके रगों में खून है ना, वो खून इनका बदलता है। इनके, इनकी ज़मीर गवाही नहीं देती, इनकी ज़मीर गवाही नहीं देती कि किसी हिंदू तीर्थ स्थल की ये बड़ाई कर दे। लेकिन जब ये मक्का मदीना चले जाते हैं, जब ये मस्जिद चले जाते हैं नमाज पढ़ने के लिए, हिंदू होकर टोपी लगा लेते हैं। धिक्कार है ऐसे हिंदुओं को, धिक्कार है ऐसे हिंदुओं को। ये लोग देश नहीं बनने देंगे, ये किसी की भलाई नहीं चाहेंगे, क्योंकि जो इंसान अपने आप में स्वच्छ ना हो, जिस इंसान में अपने कर्तव्य की और अपने धर्म की, अपने देश की इज्जत ना हो, वो इंसान आपका क्या भला करेगा। ऐसे मुख्यमंत्री ना होने से ही अच्छा है। इसीलिए अभी तक सचिन पायलट बगावत कर रहे थे, लेकिन सचिन पायलट को लगा कि अभी भी उनका सही समर्थन नहीं हो रहा, इसीलिए दोबारा चले गए। और आज CONGRESS का इतिहास, CONGRESS की कट्टरपंथी, CONGRESS लोगों को बेवकूफ बेवकूफ बनाती है, CONGRESS सच छिपाती है, आज हमको पता चला। जिस तरह से अभी तक जो भी पढ़ाई होती है, जो भी हम लोग पढ़ते हैं, कहीं ना कहीं मैं सवाल नहीं उठाना चाहता, बहुत सारे मुद्दे हैं, अगर टाइम मिला तो फिर कभी बात करेंगे कि CONGRESS ने कितना सच छिपा दिया और झूठ हम लोग को पढ़ा दिया। वही किया है CONGRESS ने, सिर्फ और सिर्फ हमको झूठ पढ़ाया है, सिर्फ और सिर्फ हमको गुमराह किया है। लेकिन अब देश की जनता सब कुछ जान चुकी है। अब देश में ऐसे भी महान भाव लोग हैं जो सच्चाई बताते हैं, नहीं तो ऐसे साहब पता नहीं कितनी इमरजेंसी लगा देते, पता नहीं कितने आपातकाल लगा देते। तो आज ये कोई नई बात नहीं है। अशोक गहलोत ने मस्जिद में जाकर के CONGRESS पार्टी के मुख्यमंत्री होते हुए मस्जिद में गए, एक हिंदू हैं, उसके बाद इन्होंने नमाज अदा की। ये कोई बात नहीं है, CONGRESS के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। ये तो CONGRESS के सुप्रीमो, CONGRESS के बड़े-बड़े आला अधिकारी करते चले आए। तो आज यही सच्चाई मैं जोड़ना चाहता हूं अपने सहयोगी का। अगर अंकित जी आना चाहें तो हम उन्हें जोड़ना चाहेंगे और कैमरा पर्सन भी चाहेंगे एक फ्रेम ले। आज हम अपने सहयोगी से भी जान लें कि एक हिंदू होकर, हम ज़्यादा आपसे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेंगे, हम चाहते हैं फ्रेम एक बार सेट कर लें। एक हिंदू होकर क्या देश में तभी शांति रहेगी कि अगर हम हिंदू हैं तो हम मस्जिद में जाके नमाज पढ़ें, या आप मुसलमान हैं तो जाके मंदिर पूजा करें, तभी ये चलेगा। ऐसा नहीं धर्म खतरे में है।
देखिए, धर्म खतरे में है, ये एक बड़ा मुद्दा तो है ही है, लेकिन ढोंग का चोला कब तक चलेगा? ये ढोंगी हैं और ढोंग का चोला इस कदर पहनते हैं कि ये चाहते हैं कि इनकी बातों में जनता हमेशा मूर्ख बनती रहे, लेकिन जनता भी तो सतर्क है ऐसे लोगों से। आज हर हिंदू समझ चुका है कि CONGRESS की क्या स्थिति है और इसीलिए CONGRESS अपने अंतिम समय पर है। CONGRESS का अंत शुरू हो चुका है और विभिन्न राज्यों में जिस तरीके से आप उसकी स्थिति देख रहे हैं, क्या स्थिति है उत्तर प्रदेश में आपने देखा कि rahul gandhi अपनी सीट भी नहीं बचा पाए, उसका वजह यही है, कभी ये मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं, कभी ये जाके
इन, इन जैसे लोग हिंदू नेता जो CONGRESS पार्टी में हैं, हिंदू हैं स्पेशल, वो जाते हैं मस्जिद में नमाज पढ़ लेते हैं। आप ढोंगी कह रहे हैं, क्या खास समुदाय ढोंगी नहीं हो सकता? क्या जो मुस्लिम नेता CONGRESS पार्टी में है वो क्यों नहीं जाते मंदिर? वो मंदिर में जाके पूजा क्यों नहीं करते? ये अशोक गहलोत जैसे लोग क्यों ढोंगपन कर रहे हैं? क्योंकि ये हिंदू हैं, इस बात का ये साबित करना चाहते हैं।
ढोंग की बात यही है क्योंकि यह तुष्टीकरण की राजनीति है। इनका प्रयास होता है धर्म विशेष के वोट को हमेशा बरगला के रखना और उस खास समुदाय के वोट को हमेशा प्राप्त करना। उसी का एक छोटा सा हथकंडा है जिसके एक माध्यम से ये टोपी पहनते हैं। अब उस खास समुदाय के लोग भी इनके पार्टी में हैं, तमाम नेता हैं, गुलाम नबी आज़ाद से लेते हुए आ, कई नेता हैं ऐसे जो इस पार्टी में हैं, लेकिन स्थिति क्या है? स्थिति यह है कि वो कभी मंदिर में नहीं जाएंगे, मंदिर में जाने पर उनके खिलाफ फतवे जारी हो जाएंगे, उनका देश निकाला हो सकता है, वो इस देश में रहने के या धर्म में रहने के लायक नहीं बचेंगे। लेकिन चूंकि ये जो फिरोज खान के औलाद हैं, मैं जाहिर साफ तौर पे कहूंगा, क्योंकि देखिए भारत पितृसत्तात्मक देश है, भारत में पितृसत्ता ही माना जाता है। अगर हम आज अपनी टाइटल लगा रहे हैं तो हम अपने पिताजी की लगाते हैं, ननिहाल से हम टाइटल नहीं लेते हैं। तो गांधी कोई टाइटल नहीं हुई, गांधी टाइटल देना ही जनता को वहीं से मूर्ख बनाने का काम शुरू हो गया था जिस दिन इनको गांधी टाइटल दिया गया। ये खान परिवार से हैं साफ तौर पे, और इन्हें जो चोला चोला पहनते हैं, कभी कभी भगवा का चोला ये पहन लेते हैं, फिर उसी भगवा को भगवा आतंकवाद भी ये कहते हैं। तो ऐसे पाखंडी, ऐसे नकली लोग जिन्हें कहा जाता है कि ये किसी के सगे नहीं हो सकते हैं। और यही सत्य है कि अगर आप खान परिवार से हैं, आप अपने बाप के सगे नहीं हुए। इंदिरा गांधी से मैं कहना चाहता हूं, इंदिरा गांधी ने इतनी प्रेमी है, अगर मुस्लिम समुदाय की मैं नाम लेना चाहता हूं, खास समुदाय कह कह के मेरा मुंह थक गया है, तो अगर इतना प्रेम था इनको मुस्लिम समुदाय से तो ये मुस्लिम समुदाय को अपनाना चाहिए था। इंदिरा गांधी लव मैरिज सब करते हैं, आज के समय में करते हैं। अगर इंदिरा गांधी ने लव मैरिज किया, उन्होंने अपनाया फिरोज खान को, तो अपने बेटों का नाम राहुल खान, ओ राजीव खान, संजय खान रखना चाहिए था। आप एक तरफ खान से इतना नफरत करते हो या वोटिंग का वो है, एक तरफ आप कहते हो कि उनका टाइटल नहीं लगाएंगे, हम गांधी टाइटल लेंगे। अरे गांधी कहाँ से टाइटल पैदा हो गया? हमारे देश में तो गांधी कोई टाइटल नहीं था। तो ये वहीं से जनता को मूर्ख बनाना शुरू कर दिए। टाइटल लगाएंगे गांधी का, खान का तिरस्कार करेंगे, उसके बाद खान के लिए पाखंड करेंगे कि मस्जिदों में जाके नमाज पढ़ेंगे। उसके बाद यही नेता जाते हैं फिर मंदिर में ढोंग शुरू कर देते हैं, ये खान हैं तो खान जाते हैं मंदिर।
बाबा अमरनाथ गए थे, जब लौट कर आए उनसे पूछा गया तो भूल गए थे, उन्हें नहीं याद था कि अमरनाथ में क्या होता है, किसकी मूर्ति है, कैसे पूजा पाठ होता है, उन्हें कुछ नहीं याद था।
हाँ, वही चीज नहीं, याद तो नहीं रहेगा ना, क्योंकि हमारे रगों में जो खून है वही खून की गर्मी बोलती है। मैं हिंदू हूं तो मेरा हिंदुत्व बोलता है, आप हिंदू हो हिंदुत्व बोलेगा, फलाना मुस्लिम है मुस्लिम बोलेगा उसके खून का। तो rahul gandhi के खून में कौन है? rahul gandhi के खून में वही है, फिरोज खान का खून है। इसलिए वो खून की गर्मी है जिसकी वजह से इनका हिंदुत्व दबता है। कितना भी चोला पहन ले ले, ये हिंदू कभी नहीं।
अ- अंकित जी आप इतना बोल रहे हैं गुस्सा हो जाएंगे, जो कांग्रेसी देख रहे हैं गुस्सा हो जाएंगे, उनको सच सहने की हिम्मत ही नहीं है, वो गुस्से हो जाएंगे।
बात यह है कि मैं इस मंच पे मैं उनको संतुष्ट करने के लिए नहीं हूं, मैं जो सच्चाई वो तथ्य है मैं सामने रखता हूं कि अगर soniya gandhi जो कि एक क्रिश्चियन परिवार से हैं, विदेश से आई हैं, वो उनमें उनका खून ये है, ठीक है, इनके पिताजी क्या थे, ये खान परिवार, उनके फिरोज खान के खून थे, ब्लड थे, और पितृसत्तात्मक देश होने के कारण ये खान ही हुए। ये कैसे गांधी कहाँ से आ गया, बीच में गांधी कहाँ से पैदा हो गया? तो गांधी का नाम देना ही सीधे सीधे हमारे दर्शक भी, आप भी अपनी प्रतिक्रिया इसमें दे, बताइए कि कैसे गांधी कहाँ से, अ, आसमान से उतार लिया गया, ये कैसे पैराशूट पहन के आ गया गांधी ये। तो गांधी टाइटल ही आपको मूर्ख बनाने का एक प्रयास है।
ठीक ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद अंकित जी, आपने इतनी जानकारी दी, शायद हमारे दर्शक सब समझ गए होंगे।
नहीं, समझदार सब है।
अब हमें कहने की आवश्यकता नहीं है, आपने इतनी सच्चाई बता दी कि शायद किसी को इतना जानकारी नहीं होगी, नहीं तो गहलोत जैसे लोग आज मस्जिद ना जाते होंगे। तो अंकित जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने हमारा साथ दिया। और यही इतिहास है, अंकित ने कोई बुरा नहीं कहा। अगर आपको बुरा लग रहा तो सोचिए आपको जानकारी नहीं है। CONGRESS ने सच छिपाया है और आपकी बुद्धि को भी CONGRESS ने दबा दिया, इसलिए आप इतना सोच नहीं पाते। तो इसलिए अंकित की और हमारी बातों को बुरा मत मानिएगा। अगर आपको लगता है हमने कुछ गलत बोला है तो आप उसको सर्च कर लीजिए कि हमने क्या गलत बोला, उसके बाद हम आपके साथ जुड़ते हैं, हमेशा आते हैं, आप हमें बताइए कि हमने गलत क्या बोला। और इस वीडियो को हम यहीं समाप्त कर रहे हैं, और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि हम पत्रकारिता ज़रूर करते हैं, निष्पक्ष करते हैं। कुछ लोग कहते हैं गोदी मीडिया, कुछ लोग कहते हैं मोदी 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 मीडिया। साहब मैं किसी की पत्रकारिता नहीं करता, मैं सच की पत्रकारिता करता हूं। जो भी अभी तक हमने कहा है सब सही कहा। अगर आपको कुछ गलत लगता हो तो बेशक कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए वीडियो समाप्त कर रहा हूँ, बने रहिए ONLY NEWS NATION के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।